Hello friends, welcome to my channel beauty and hairstyles. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Face massage, जो कि आप खुद अपने घर पे कर सकते हैं और किस तरह से कर सकते हैं ये मैं आज आपको बताऊंगी। देखिए, Face massage जो है इसके बेनिफिट्स क्या हैं। फाइन लाइंस, रिंकल्स, इसके साथ साथ स्ट्रेस को, टेंशन और कोई भी जो हैवीनेस, हेडेक, तो ये जो सारी प्रॉब्लम्स होती हैं ये जो Face massage से हम दूर कर सकते हैं। क्योंकि Face massage से क्या होता है, आप रिलैक्स हो जाते हो, आप बहुत ज़्यादा लाइट फील करने लग जाते हो, तो इसी वजह से हम Face massage करते हैं। बहुत सारे जो पर्सन्स होते हैं बहुत मनी स्पेंड करते हैं पार्लर्स में, सैलॉन्स में Face massage के लिए, जैसे कि फेशियल वगैरह करवाते हैं, उसमें भी Face massage होती है। तो यानी आप DIY यानी कि खुद से ही घर पे Face massage किस तरह से करें, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। और ये आपकी स्किन के ग्लो के लिए भी हेल्प करता है। तो let's start with my video. First of all, आपने अपने हेयर्स को टाई अप करना है। तो मेरे पास है यहाँ पे मेरा जिगजैग क्लिप, जिसकी हेल्प से मैं अपने हेयर्स को यहाँ पे टाई अप कर लेती हूँ। और टाई अप करने के बाद मैं कोई भी क्लिनजर यूज़ कर सकते हैं, कोई क्रीम यूज़ कर सकते हैं। क्रीम मीन्स टू से कि कोई मॉइस्चराइज़र टाइप की क्रीम, नॉर्मल क्रीम नहीं यूज़ करनी है आपने। और साथ में एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं, या ऐसी चीज़ जो कि आपके फेस पे फिसले, जिससे आपका हैंड आपके फेस पे फिसलना चाहिए, बस सिंपल, जिसमें लिक्विफिकेशन के साथ साथ ल्यूब्रिकेशन भी हो, यानी वो थोड़ी लिक्विड में होनी चाहिए, हार्ड नहीं होनी चाहिए। मीन्स टू से कि उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सॉफ्ट होनी चाहिए, वाटरी टाइप कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और उसकी विस्कोसिटी थोड़ी, यानी कि जो उसका गाढ़ापन है, विस्कोसिटी, वो क्या नाम है, ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, थोड़ी लाइट इन कंसिस्टेंसी में होनी चाहिए, थोड़ी लाइट विस्कोसिटी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में होनी चाहिए। ऐसी आप किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अब चलते हैं Face massage के लिए। Face massage करने से पहले आप अपने फेस को अच्छे से वाटर से वॉश करके टॉवल से क्लीन कर लें। अब हमने यहाँ पे क्या यूज़ करना है, मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ अपनी aloe vera gel. Aloe vera gel की जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत अच्छी होती है और ये जो है थोड़ा लिक्विफाइड स्टेट में होती है, हार्ड नहीं होती है और अच्छे से फिसलती है। इसके अलावा आप क्या यूज़ कर सकते हो, क्लिनजर यूज़ कर सकते हो, अपना मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो, कुछ भी यूज़ कर सकते हो। हमें सिर्फ Face massage से मतलब है, हमें अभी प्रोडक्ट के बारे में आपको नहीं बता रहे हैं, Face massage के बारे में बात बता रही हूँ। तो ये है मेरे पास एलोवेरा जेल।
इस जेल में मैंने अपने बाउल में वाटर लिया है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, और इसमें मैं थोड़ा सा वाटर ऐड कर रही हूँ इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी और सॉफ्ट करने के लिए। और इसको अपने फेस पे आपने फैलाना है और इस तरह से अपने फेस पे फैलाएं। Face massage के लिए आपको क्या करना होता है, मैंने लिया है वाटर। वाटर की हेल्प से मैं इसे रब करूँगी अपने फेस पे। Face massage के लिए आपने अपने ये वाले जगह पे चीक बोन से, हम डाउन से या अपवर्ड जहाँ से भी स्टार्ट करें, चीक बोन से इसको इस तरह से अपने जो चीक है इसे ऊपर की तरफ खींचना है, इस तरह से ऊपर की तरफ। सेम इस पोर्शन को भी आपने अपने ऊपर की तरफ इस तरह से खींचना है। ये आपका फर्स्ट स्टेप है face massage का, DIY face massage, जो आप घर पे खुद कर, जैसे मैं कर रही हूँ ना, आप सेम ऐसे ही कर सकते हो। पानी लेते रहें, इसको सूखने नहीं देना है, प्रोडक्ट को सूखने नहीं देना है, तो अच्छे से करें। नेक्स्ट आपके लिप्स हैं, इन्हें आप इस तरह से पुश करें और अपने चीक्स को भी अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से लेके जाएं, इस तरह से। इससे क्या होगा, स्किन टाइटनिंग होगी और आपके फेस पे ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा। तो इस ये करने से स्किन टाइटनिंग और ब्लड सर्कुलेशन, अगर इस तरह से लेके जा रहे हैं तो ये पोर्शन, ये वाला स्टेप, नेक्स्ट स्टेप आपका ये वाला रहेगा, ये this and this, upward and यहाँ से भी अपवर्ड, और इस तरह से जाना है, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह। जब भी मुझे लग रहा है मेरा प्रोडक्ट सूख रहा है, प्रोडक्ट सूखने नहीं देना है, थोड़ा थोड़ा वाटर लेते रहें और या फिर रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं, इस तरह से और इस तरह से करें। नेक्स्ट आपने क्या करना है, अपनी आईब्रोज ये जो है इसको इस तरह से प्रेस करें और प्रेस करते हुए इसे इस तरह से दबाते हुए लेके जाएं, इस तरह से, और इसको भी थोड़ा अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से लें। अपनी आईज के सराउंड ये वाली फॉर्मेशन, फाइन लाइन जो हमारी यहाँ पे आती है उसके लिए भी अपवर्ड डायरेक्शन में। हमारा जो मसाज का प्रोसेस है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा आपकी जो स्किन है वो लूज हो जाएगी और लटक जाएगी। तो इसलिए हम जो है ये अपवर्ड डायरेक्शन में लेते हैं एंड ये वाली पोर्शन दोनों साइड से इस तरह से लेते हुए अपवर्ड डायरेक्शन में जाएंगे और अपने जो फोरहेड को भी अच्छे से मसाज देंगे और इसके एक्यूप्रेशर पॉइंट्स को दबाते हुए चलेंगे। एक्यूप्रेशर पॉइंट जो है, मैं सारे एक्यूप्रेशर पॉइंट जो है नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी अपने। और अभी हम Face massage कर रहे हैं और आपने क्या करना है, ये वाली फॉर्मेशन रखनी है। जो आपका, जब आपको लगे कि आपका जो पूरा जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है, आपके नोज़ के सराउंड, आपकी आईज़ के सराउंड, आपने कुछ पोर्शन नहीं छोड़ना है, अब आपने क्या करना है, अपने फेस में अपने प्रोडक्ट को मर्ज कर देना है। जब आपका ये प्रोसेस करने में आपको 10 to 15 minutes लगेंगे। जब आपको लगे कि आपका जो सारा प्रोडक्ट है वो मर्ज हो गया है, ठीक है, तो उसके बाद आपने क्या करना है, अपने दोनों हैंड्स में इस तरह से लेके अपवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से लेके इस तरह से इसे खींचना है, ये वाला इस तरह। ऐसा करने से आपका पूरा जो फेस है वो रिलैक्स कंडीशन में आएगा। और इसको अपनी आईज को अपने दोनों हैंड से इस तरह लेके इस तरह से दबाना है, इस तरह अपनी आईज को प्रेस करना है, अपने फेस को थोड़ा अपवर्ड डायरेक्शन में क्या करना है, पुश करना है। तो आपकी जो सारी स्ट्रेस है और जो रिलैक्स आपको मिलेगा वो बहुत ही अच्छा होगा। तो I hope so कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you video देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hairstyle से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you, good bye.